नमस्कार दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम रजिस्टर क्या होता है उसके बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले रजिस्टर को एक लेमैन लैंग्वेज एग्जांपल्स के तौर पे आपको बताना चाहते हैं। जैसे आप स्टूडेंट हो तो कोई भी जो क्लास नोट्स हैं उसके लिए आप एक रजिस्टर खरीदते हो, उसमें उसको नोट करते हो और जब कभी भी आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट हो तो Registers को ओपन करके उन नोट्स को स्टडी करते हो। दोस्तों, इसी तरीके से हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उसमें Registers हैं जो डेफिनेटली आपकी किसी इंफॉर्मेशंस को स्टोर करने के काम आते हैं, ठीक है। तो इसका जो बेसिक पॉइंट है फर्स्ट, वो है to store group number of bits, यानी बहुत ज़्यादा अगर बिट्स आपके पास हैं तो उन बिट्स को स्टोर करने के लिए हम Registers का यूज़ करते हैं। दूसरा है दोस्तों, अगर हमारी एक सिंगल बिट हो तो उस सिंगल बिट को स्टोर कैसे किया जाता है। हमारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सिर्फ एक ही है जो एक सिंगल बिट को स्टोर करती है और उसको हम कहते हैं फ्लिप फ्लॉप। तो अगर हमारे पास एन नंबर ऑफ बिट्स हों तो उन बिट्स को स्टोर करने के लिए इनडायरेक्टली हमें N number of flip flops ही चाहिएंगे। इसका मतलब यहाँ से क्लियर है कि रजिस्टर अपने आप में कुछ नहीं है, Registers के अंदर काफ़ी सारे फ्लिप फ्लॉप्स हैं जिनकी वजह से हम ग्रुप नंबर ऑफ बिट्स को स्टोर कर सकते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि जो नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स हैं वो कितने यूज़ होते हैं। तो दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आपको कितने बिट्स को स्टोर करना है। अगर मान लीजिए आप एन नंबर ऑफ बिट्स को स्टोर करना चाहते हो तो फिर आपको N number of flip flops की ही रिक्वायरमेंट होगी। फिर दोस्तों जो नेक्स्ट है which flip flop to use, यानी फ्लिप फ्लॉप तो हमारे बहुत सारे हैं, जैसे एस आर फ्लिप फ्लॉप है, जे के फ्लिप फ्लॉप है, डी फ्लिप फ्लॉप है, टी फ्लिप फ्लॉप है। लेकिन दोस्तों हम इसमें क्या यूज़ करते हैं, डी फ्लिप फ्लॉप। इसकी दो वजह हैं। डी फ्लिप फ्लॉप से ही हमारे Registers बनते हैं। वजह यह है कि डी फ्लिप फ्लॉप हमारा एक ट्रांसपेरेंट लैच होता है, यानी डी फ्लिप फ्लॉप में जो हम इनपुट देंगे वही हमें डी फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट मिलेगी, यानी जो इंफॉर्मेशंस हम स्टोर करेंगे वही इंफॉर्मेशंस हमारी आउटपुट पे मिलेगी जब कभी भी हमें रिक्वायरमेंट होगी। दूसरी वजह यह है दोस्तों कि बाकी के जो फ्लिप फ्लॉप्स हैं उसमें हमारी दो इनपुट्स होती हैं, यानी एक पर्टिकुलर बिट को स्टोर कराने के लिए आपको दो बिट इनपुट पे अप्लाई करनी पड़ती है। इसीलिए उन लार्ज नंबर ऑफ बिट्स को अवॉइड करके हम रिलेवेंट नंबर ऑफ बिट्स को ही डी फ्लिप फ्लॉप्स में देंगे, जिसकी वजह से हमें कम बिट्स की रिक्वायरमेंट होगी और हमारा सर्किट सिंपल बनेगा। अब दोस्तों नेक्स्ट जो पॉइंट है, आपको पता है रजिस्टर आपका फ्लिप फ्लॉप से ही बनता है और फ्लिप फ्लॉप आपके सीक्वेंशियल सर्किट हैं, तो इसका मतलब रजिस्टर भी आपका सीक्वेंशियल सर्किट होता है।
तो ये थे दोस्तों Registers की इंट्रोडक्शन और उसके कुछ की पॉइंट्स। अब बात करते हैं Registers का आ, कितने टाइप के हो सकते हैं on the basis of inputs and outputs. हमें पता है कि इनपुट्स पे कुछ बिट्स रहेंगी, उन बिट्स को हम Registers में स्टोर करेंगे। जब भी उनकी रिक्वायरमेंट होगी तो उसके आउटपुट पे उन बिट्स को हम रिसीव करेंगे। तो दोस्तों जो इनपुट्स हैं वो हमारे दो टाइप के नेचर की हो सकती हैं। एक होता है दोस्तों सीरियल, सीरियल टाइप के इनपुट्स होंगी। दूसरा होगा दोस्तों आपका पैरेलल इनपुट्स। आउटपुट पे भी हमारे दो टाइप के नेचर होंगे। एक आउटपुट मिल सकती है हमें सीरियल और दूसरी आउटपुट हमारी जो पॉसिबल हो सकती है वो होती है हमारी पैरेलल। अब दोस्तों इस वीडियो में सीरियल क्या है और पैरेलल क्या है इसको हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से यहाँ समझना चाहते हैं। एग्जाम्पल आपका बड़ा सिंपल है। मान लीजिए ये आपकी कोई बस है और इस बस में ये सीट्स हैं one two three four five six, ठीक है। और ये जो पॉइंट है दोस्तों ये आपका एंट्री का पॉइंट है, यानी यहाँ से लोग आपकी एंट्री लेंगे और यहाँ से लोग आपकी एग्जिट करेंगे। तो दोस्तों ये यहाँ पे सिक्स नंबर ऑफ पीपल्स हैं जो एक लाइन में खड़े हैं। अब ये क्या करेंगे, एंट्री कुछ ऐसी है कि एक टाइम पे एक आदमी इसके एंटर कर सकता है। तो क्या होगा, अगर इन लोगों को बस में बैठना है तो पहले ही फर्स्ट नंबर का आदमी एंट्री लेगा और ये यहाँ से अपना ये पोजीशन ऑक्यूपाई कर लेगा। फिर दोस्तों सेकंड नंबर का इंसान इसके अंदर जाएगा और ये अपनी यहाँ सीट ले लेगा। सिमिलरली फिर उसके बाद थर्ड जाएगा, ये अपनी सीट ले लेगा। फिर फोर्थ जाएगा, ये अपनी यहाँ सीट लेगा। फिर फिफ्थ पर्सन एंट्री लेगा, ये अपनी सीट लेगा। और फिर लास्ट जो है वो सिक्स्थ पर्सन है वो अपनी सीट ले लेगा यहाँ पे। अब दोस्तों इस तरीके से बारी बारी एक एक आदमी इसके अंदर एंट्री लेगा, जिससे आ, सारे के सारे लोग धीरे धीरे बस को फिल कर लेंगे। अब दोस्तों अगर इनको बस से निकलना है तो कैसे निकलेंगे, पहले जो फर्स्ट है ये वाला यहाँ से एग्जिट करेगा, इसके बाद सेकंड वाला यहाँ से एग्जिट करेगा, इसके बाद थर्ड वाला एग्जिट करेगा, इसके बाद फोर्थ वाला एग्जिट करेगा, सिमिलरली जो फिफ्थ है फिर वो एग्जिट करेगा और उसके बाद सिक्स्थ है वो एग्जिट करेगा। तो दोस्तों सीरियल का मतलब ये होता है कि एक टाइम पे एक ही आदमी एंटर करेगा, सारे के सारे लोग एट ए टाइम इस बस में एंटर नहीं कर पाएंगे। इसको हम कहते हैं सीरियल प्रोसेस। अब दोस्तों यही एग्जाम्पल हम पैरेलल ऑपरेशन समझने के लिए यूज़ करेंगे। मान लीजिए ये वही आपकी बस है और इसमें क्या किया है कि हर जो सीट अवेलेबल है उस सीट्स पे हमारी डायरेक्ट एंट्री एक्सेसिबल है, यानी ये लोग डायरेक्टली अपने अपने चेयर्स पे एट ए टाइम जा सकते हैं, इनको एक क्यू बना के वेट करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से ये होगा, यहाँ फर्स्ट है, यहाँ सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स्थ है एंड सो ऑन। तो इसका मतलब ये हुआ कि पैरेलल ऑपरेशंस में किसी भी इनपुट या किसी भी पर्सन को वेट नहीं करना पड़ता। तो ये डायरेक्टली अपनी चेयर ऑक्यूपाई करेंगे और यहाँ से डायरेक्टली ये एग्जिट भी कर लेंगे इसी रास्ते से। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस बस को फिल करने के लिए हमें बहुत ही कम टाइम लगेगा और सीरियल अगर कोई बस है तो उसको फिल करने में हमें ज़्यादा टाइम लगेगा। इसी तरीके से दोस्तों अब हम कंक्लूजन पे पहुंचते हैं कि अगर जहां हम सीरियल की बात करेंगे तो इसका मतलब वो आपका एक स्लो ऑपरेशन होगा, यानी वेट करना पड़ता है, वन बाय वन हमारी फीलिंग्स होंगी। अब अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज में इस एग्जांपल को रिलेट करूं तो ये जो सिक्स हैं ये आपकी सिक्स नंबर ऑफ बिट्स थी, ठीक है, और ये जो बस है ये इनडायरेक्टली आपका एक रजिस्टर था, यानी इस रजिस्टर में सिक्स नंबर ऑफ बिट्स को स्टोर कराने के लिए हमें ज़्यादा टाइम चाहिएगा। और अगर ये आपका पैरेलल ऑपरेशन होता तो six number of bits at a time ही यहाँ पे स्टोर हो जाती। तो जो पैरेलल ऑपरेशन है डेफिनेटली वो आपका एक फास्ट ऑपरेशन होगा। सीरियल आउटपुट अगर आपको मिलता है तो उसको हम डेफिनेटली टेम्परल कोड्स बोलेंगे, और पैरेलल आउटपुट अगर आप लोगे तो उसे हम स्पेशल कोड बोलेंगे। ओ, तो अब ये देखते हैं कि on the basis of inputs and outputs हमारे कितने टाइप के रजिस्टर हो सकते हैं। तो दोस्तों एक कॉम्बिनेशन है इनपुट सीरियल हो और आउटपुट भी सीरियल हो, तो इसको बोलेंगे हम एस आई एस ओ यानी SISO, serial input serial output register. दूसरे टाइप का है दोस्तों सीरियल इनपुट हो और लेकिन पैरेलल आउटपुट हो, तो इसको हम बोलेंगे सी एस आई पी ओ यानी SIPO, serial input parallel output. फिर जो थर्ड पॉसिबिलिटी है वो है दोस्तों पैरेलल इनपुट हो और सीरियल आउटपुट हो, तो इसको हम बोलेंगे पीसो यानी पैरेलल इनपुट सीरियल आउटपुट। और जो फोर्थ पॉसिबिलिटी है दोस्तों, अगर पैरेलल इनपुट हो और आउटपुट भी आपकी पैरेलल हो तो उसको बोलेंगे पीपो। तो दोस्तों ये मेनली आपके चार टाइप के Registers आपको स्टडी करने हैं on the basis of inputs and outputs. Serial और पैरेलल का कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ बता दिया है। आगे आने वाले वीडियोस में हम हर इंडिविजुअल जो टाइप है Registers की उसको इन डिटेल स्टडी करेंगे और उसमें बताएंगे कि हमारे बिट्स को हम कैसे एंटर कराते हैं, किस तरीके से वो स्टोर होंगी और किस तरीके से हम उसकी आउटपुट लेंगे। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.